नमस्कार दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों चारक के नीती में अनेक ऐसी बातें बताई गई हैं जो ना सिर्फ हमें लाइफ मेनेजमेंट के सूतर सिखाती हैं बलकि ये भी बताती हैं कि हमें कैसे लोगों से संपरक रखना चाहिए और कैसे लोगों से दूर रहना चाहिए दोस्तों चारक के नीती एक ऐसा गरंथ है जो हमें जीवन से जुड़ी अनेक गुप्ट बातों से अबगत करवाता है ये बातें हमारे लिए जानना बहुत ही जरूरी है दोस्तों बरतमान समय में देखा जाए तो पतनी, मित्र और नौकर हमारे परमसयोगी होते हैं तथा स्वयम का घर होने पर हम शान्ती का अनुभव करते हैं चारक के नीती में इन सभी के बारे में बताया गया है कि मनमानी करने बाली पतनी, दुष्ट मित्र, बाद विवाद करने बाला नौकर तता जिस घर में साप रहता हो बहां निवास करना साक्षात मरत्यु के समान है तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि ये सभी लोग हमारे लिए किस परकार से घा तक साबित हो सकते हैं चारक के जी बताते हैं मनमानी करने बाली पतनी, दोस्तों हिंदु धर्म में पतनी को बहुत ही समानी माना गया है पतनी के साथ दुर्बयोहार करने के बारे में सोचना भी गलत है पतनी को अरधांगिनी भी कहा गया है जिसका आर्थ होता है शरीर का आधा भाग लेकिन यदि पतनी का स्वाभाव मनमानी करने बाला है तो वो किसी के रूप में आपका नुकसान कर सकती है दोस्तों मनमानी से अर्थ ये है कि ऐसी पतनी जो अपने पती की इच्छा के बिरुद्ध कारे करती है तथा अन्य पुरुषों में आशकती रखती है ऐसी पतनी अपने नीजी स्वार्थे के लिए किसी भी हद तक जा सकती है इसलिए कहा गया है कि मनमानी करने बाली पतनी के साथ रहना साक्षात मरत्यु के समान है आगे अचारे चारक के बताते हैं दुष्ट मित्र दोस्तों जीवन में अगर कोई हमारा सच्चा ही तैसी होता है तो वो एक मित्र ही होता है विपत्ती के समय सबसे पहले मित्र ही हमारे साथ खड़ा होता है दोस्तों हमारे धर्म गर तो यह आपके लिए सबसे बड़ा खत्रा बन सकता है दोस्तों दुष्ट मित्र अपना हित साधने के लिए आपको गलत सलाह दे सकता है या फिर आपको शारीरिक रूप से नुकसान भी पहुचा सकता है एक गलत सलाह और शारीरिक नुकसान दोनों ही रूप में दुष्ट मि इसलिए आईसे मित्रों से हमेशा बच कर रहना चाहिए आचारे चारग के आगे बताते हैं बाद बिबाद करने बाला नोकर दोस्तों घरों में दास यानि नोकर रखने का पर्चलन काफी पुराना है बरतमान में संब्रांत परिबारों में जरूरत के मुताबिक नौकर रखे जाते हैं नौकर ना सिर्फ अपने मालिक की जरूरतों का ध्यान रखते हैं बलकि वो घर के गुप्त भेद भी जानते हैं लेकिन यदि नौकर बाद बिबाद करने बाला हो तो उसे तुरंट निकाल देना ही बेहतर होता है दोस्तों बाद बिबाद करने बाला नौकर किसी भी समय आपके लिए कोई बड़ी मुसीबत बन सकता है यदि ऐसा नौकर आपका कोई गुप्त भेद जानता है तो बाद बिबाद होने पर वो कभी भी आपका भेद खोल सकता है दोस्तों बाद बिबाद बढ़ जाने पर वो आपको शारीरिक चोट भी पहुचा सकता है इसलिए बाद बिबाद करने वाले नौकर को साथ में रखना साक्षात मरत्यू के समान है चारक की जी आगे बताते हैं घर में रहने बाला साप दोस्तों आप जिस घर में रहते हैं यदि बहां साप का निवास है तो आपकी जान हमेशा खत्रे में रहती है दोस्तों बैसे तो साप बिना बज़े किसी पर हमला नहीं करता लेकिन गलती से यदि आपका पैर उस पर इसी बात को ध्यान में रखते हुए आचारे चारक ने चारक के नीती में कहा है कि सर्प युक्त घर में निवास करना साक्षात मरत्यु के समान होता है। इंस्पाइरिंग लाइफ चेंजिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए इस्टाय मोटिवेट इस्टाय फियरलेस।